जो मैंने अपनी मा के लिए लिखाता है लेकर आख में आशू दुनिया से जंग करती है वो मा है जो मुसीबत को भी तंग करती बहुत बहुत सुक्रियां अब एक गजल के चंद साथ जब उठाके वो नजर देखेंगे जब उठाके वो नजर देखेंगे क्या पता फिर किस कदर देखेंगे आसकी तो बेखबर होती है आसकी तो बेखबर होती है होके हम भी बेखबर देखेंगे चांद इतनी पास से कब देखा है पर कभी तेरी कमर देखेंगे चांद इतनी पास से कब देखा है पर कभी तेरी कमर देखेंगे काम जब कोई दबाई ना करे काम जब कोई दबाई ना करे फिर दुआ का हम असर देखेंगे जब उठा कर वो नजर देखेंगे बहुत बहुत सुक्रिया एक गजल के चंद असार और जूटी तारीफों से सच्ची गाली अच्छी लगती है दीपविया जूटी तारीफों से सच्ची गाली अच्छी लगती है मुझको तो उर्दू भी हिंदी वाली अच्छी लगती है माते पर बस बिंदी काली अच्छी लगती है मुझको माते पर बस बिंदी काली अच्छी लगती है बीबी सुन्दर होती है फिर भी अक्सर होता है ये सब चालों को अपनी अपनी साली अच्छी लगती है मैं इसक के मदीना होकर आया हूँ एक रात ताज के साए में सोकर आया हूँ मैंने मुम्ताज की मैंकसी देखी है मैं साजाओ के बेडरूम में होकर आया हूँ बहुत बहुत सुकरिया जब ताज मेल लेगने कहे थे कुछ कया लोर कुछ तो यूँ भी जाता नहीं मैं काने मैं मैं काना तो सब जानते हो बाहर सराब कर अब क्यों नहीं जाता वो आगे बताऊंगा कुछ तो यूँ भी जाता नहीं मैं काने मैं सराब कभी नापकर पीता नहीं में पैमाने में हमसे मत पूछो उनर हमारा हमसे मत पूछो उनर हमारा हम आसे के जनाब पैदा कर देते हैं अलचल बीराने में पैदा कर देते हैं अलचल बीराने में और तुम क्या समझते हो यूँ ही है इसके करना पुम क्या समझते हूं युँ है इसके करना लोग पत्तर तक मार देते हैं एक दीवाने में एक नजम और उसके बाद वेदाल हुँआ उसे आईस्क्रीम पसंते ही मुझे सरदिया अच्छी लए लगने लगने usare पाड पसं थे मुझे बादियाँस चीसल लगने लगी उस समं पसंती मुझे बस्तियां अच्छी लगने लगी उसे दरक्त पसंती मुझे कलियां अच्छी लगने लगी उसे नानी पसंती मुझे परियों की कहानियां अच्छी लगने लगी उसे बातें गोल-गोल पसंती मुझे जलेबियां अच्छी लगने लगी उसे मेरे दोस्त पसंत मुझे उसकी सहेलियां अची लगने लगी, मुझे उसकी सहेलियां अची लगने लगी, उसे रेल पसंती, मुझे पट्रियां अची लगने लगी, उसे सायर पसंती, मुझे सायरियां अची लगने लगी